नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे मकर राशि का अगस्त 2021 का संपूर्ण राशिफल। कैसे होंगे ग्रह योग, कैसे होंगे ग्रहों के राशांतर और वह आपके राशि पर किस प्रकार से परिणाम करने वाले हैं, कौन से निर्णय आपको लेने हैं, कौन से निर्णय आपको टालने हैं, सभी के बारे में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष राशि से लेकर मीन राशि तक की जो सभी बारह राशियाँ हैं, इन सभी बारह राशियों का अगस्त 2021 का राशिफल क्या होगा, इसके संदर्भ में वीडियो अपलोड हो रहे हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे मकर राशि का अगस्त 2021 का संपूर्ण राशिफल। सबसे पहले हम चर्चा करेंगे आप ही के राशि का स्वामी शनि। इसके संदर्भ में शनि जो कि आप ही के राशि में भ्रमण कर रहा है और वो वक्री अवस्था में है, यह शनि आपके राशि का स्वामी भी है और यह आपके द्वितीय भाव का भी स्वामी है, मतलब धन भाव का भी स्वामी है। जैसे कि आपकी जो राशि है वह साढ़े साती में चल रही है, इसकी वजह से स्ट्रेस आपको आ रहा है या फिर जो भी काम है वो ठीक से नहीं हो रहे, तो वही बात थोड़े से स्ट्रेस के बारे में इस महीने में भी चलती हुई नजर आएंगी। आपके जो भी काम है वो थोड़े से समय लेकर पूरे हो जाएंगे। वैसे देखा जाए तो आपके राशि के लिए जो साढ़े साती है वो इतनी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक नहीं होती, लेकिन फिर भी क्योंकि आपके राशि में संयम काफ़ी देखा जाता है, लेकिन जैसे कि पिछले करीबन डेढ़ साल से आप ये अनुभव कर रहे हो कि काम आपके नहीं हो रहे हैं, छोटी-मोटी बातों को लेकर भी दिक्कतें आ रही हैं और जो व्यक्ति अभी तक आपके साथ बहुत अच्छा बिहेव कर रहे थे, अभी उनमें अचानक जैसे ही आपके साढ़े साती चालू होने के बाद काफ़ी ज़्यादा बदलाव भी देखे गए हैं, जो कि रिलेशनशिप में के मामले में हो या फिर आपके कार्य क्षेत्र में। तो यही बात, यही सिलसिला चालू रहेगा, लेकिन उससे ज़्यादा स्ट्रेस या टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये जो दिन है आखिर तक तो नहीं रहेंगे। अब हम चर्चा करेंगे आपके रवि या फिर सूर्य के बारे में। सूर्य जो ग्रह है ये आपके सप्तम भाव में भ्रमण कर रहा है और दिनांक सत्रह तारीख के बाद ये स्वयं के राशि में आपके अष्टम भाव में भ्रमण करेगा। तो आपने देखा होगा कि अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है वो थोड़ा सा आपके ऊपर हावी हो रहे हैं या फिर उनके जो विचार है और आपके जो विचार है उनमें थोड़ा सा तनाव आ चुका है। लेकिन दिनांक सत्रह तारीख के बाद ये बात काफ़ी मायने में कम होते हुए नजर आएंगे और सत्रह अठारह तारीख का बाद का जो समय है उसमें जैसे ही सूर्य स्वयं के राशि में आपके अष्टम भाव में भ्रमण करेगा तो आपको अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। उसी प्रकार अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो इन लॉज होंगे, आपके जो ससुराल के लोग होंगे, उनसे भी आपको अच्छी मदद मिल सकती है।
इसके बाद हम चर्चा करेंगे मंगल ग्रह के बारे में। मंगल जो ग्रह है ये आपका चतुर्थेश भी है और लाभेश भी है। हालांकि आपके राशि का ये शुभ ग्रह नहीं है या फिर मित्र ग्रह भी नहीं है और यह आपके अष्टम भाव में भ्रमण करेगा। तो जैसे कि रवि और मंगल दोनों भी आपके अष्टम भाव में भ्रमण होने के कारण व्याधि के बारे में आपको ज़्यादा सतर्क या फिर सचेत रहना होगा, थोड़ा बहुत उसके ऊपर ध्यान देना होगा। खास करके एक्सीडेंट प्रोन हो जाती है आपकी ये जो कुंडली है या आपकी जो आपकी जो राशि है इस महीने में, तो आपके सेहत के ऊपर ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। आपको जो स्पेंडिंग रहेंगे, आपके जो खर्चे होंगे, हालांकि आपकी जो राशि खर्चे ज़्यादा नहीं करती, लेकिन स्पेंडिंग के ऊपर भी ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार अब हम चर्चा करेंगे बुध ग्रह के बारे में। बुध जो ग्रह है ये आपके सप्तम भाव में भ्रमण कर रहा है। दिनांक 9 तारीख के बाद ये आपके अष्टम भाव में भ्रमण करेगा और दिनांक 27 तारीख के बाद ये आपके भाग्य भाव में भ्रमण करेगा। और यह जो बुध ग्रह है यह आपका षष्ठेश भी है और भाग्येश भी है। तो दिनांक 9 तारीख तक का जो समय है उसमें आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी ज़्यादा नहीं जमेगी, छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार वगैरह हो सकती है। 9 तारीख से लेकर 26 तारीख तक यह बुध आपके अष्टम भाव में भ्रमण करेगा। यहाँ पर भी आपको अपने सेहत के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर के जो सहकर्मी होंगे जो कि आपके आयु से थोड़े से छोटे हैं, उनसे भी छोटी मोटी बातों को लेकर दिक्कत आ सकती है। लेकिन 27 तारीख के बाद जैसे ही ये बुध ग्रह आपके भाग्य भाव में स्वयं के राशि में भ्रमण करेगा, अब ये जो कालावधि है ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होगा और इसमें जो आपके जो भी रुके हुए काम हैं वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। हालांकि ये जो दिन है वो काफ़ी आगे का है, मतलब 27 तारीख के बाद ये जो बातें होने वाली है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा संयम से काम लेना ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार शुक्र के बारे में अगर कहा जाए तो शुक्र आपके अष्टम भाव में भ्रमण कर रहा है। दिनांक 12 तारीख के बाद ये आपके भाग्य भाव में भ्रमण करेगा। यह शुक्र आपका पंचमेश भी है, दशमेश भी है। महत्वपूर्ण ऐसे केंद्र और कोण स्थानों का अधिपति होने के कारण यह जो शुक्र ग्रह है आपके राशि का राजयोग कारक ग्रह कहलाता है और दिनांक 12 तारीख के बाद यह आपके भाग्य भाव में भ्रमण करेगा, जो कि आपके लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण बात है। पहले सबसे महत्वपूर्ण बात, अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हो तो वहां पर जो रिलेशनशिप कई दिनों से ऊपर नीचे हो रही थी या फिर उसमें खटास आ रही थी, वो काफ़ी मायनों में कम होते हुए नजर आएंगे। आप दोनों में काफ़ी अच्छी हार्मनी देखी जाएगी। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो भी दिनांक 12 तारीख के बाद का जो समय है आपके लिए बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी होगा। उसी प्रकार जो व्यक्ति जॉबलेस है, जिनको जॉब नहीं मिल रही है या फिर जॉब के बारे में प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस आ रही हैं, उनके लिए भी 12 तारीख के बाद का जो समय है वो काफ़ी अच्छा और महत्वपूर्ण साबित होगा। उनको जॉब के बारे में नए अपॉर्चुनिटी वगैरह आ सकती है या फिर पैसे के कोई स्रोत वगैरह भी मिल सकते हैं। तो ये बात आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, शुभ फलदायी है। तो शुक्र का जो भ्रमण होगा आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होगा।
गुरु ग्रह के बारे में अगर देखा जाए तो गुरु जो ग्रह है, यह ग्रह आपके द्वितीय भाव में है और वक्री अवस्था में है। यह गुरु ग्रह आपके राशि का अशुभ ग्रह माना जाता है क्योंकि वो व्यय स्थान का और तृतीय भाव का तृतीय भाव का स्वामी भी है और वो आपके द्वितीय भाव में वक्री अवस्था में चल रहा है। इसकी वजह से पैसे के बारे में थोड़ी सी दिक्कतें वगैरह आ सकती है। इसके पहले भी मतलब जुलाई महीने में भी आपने यह अनुभव किया होगा कि पैसे के मामले में प्रॉब्लम या फिर दिक्कतें आ रही है। तो यही सिलसिला थोड़ा बहुत चालू रहेगा। जैसे कि मैंने शुक्र के बारे में कहा कि 12 तारीख के बाद का जो समय है उसमें आपको काफ़ी बदलाव देखे जा सकते हैं, क्योंकि पिछले 4-5 महीने से अगर तुलना करें तो ये जो शुक्र जैसे ही 12 तारीख के बाद आपके भाग्य भाव में भ्रमण करेगा तो धीरे-धीरे आपकी जो फाइनेंशियल स्टेटस है उनमें उसमें काफ़ी अच्छा बदलाव देखा जाएगा। उसी प्रकार अगर मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो इस महीने में आपको अपने सेहत के बारे में ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हैं, वहाँ पर के जो सहकर्मी होंगे वहाँ वहीं से आपको ऑफिस पॉलिटिक्स या फिर ऐसी कोई बातें भी सामने आ सकती है, लेकिन खुद पर संयम रखना ज़्यादा आवश्यक है, जो कि आपके राशि का मूलभूत गुणधर्म भी है। बस उसी के ऊपर आपको थोड़ा सा काम करना होगा। तो अब हम चर्चा करेंगे ग्रह योगों के बारे में। ग्रह योगों के बारे में अगर कहा जाए तो 1 तारीख को रवि और बुध की युति होने जा रही है आपके सप्तम भाव में। उस प्रकार बुध और शनि का प्रतियोग भी होने जा रहा है आपके सप्तम भाव से आपके राशि में स्थित शनि के साथ। तो 1 और 2 तारीख है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल साबित हो सकती है हो सकती है। सबसे महत्वपूर्ण बात, सेहत के ऊपर ध्यान देना ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। उसी प्रकार बुध और शनि का प्रतियोग भी होने जा रहा है। यहाँ पर भी जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर के जो लोग हो गए उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है और उसमें कुछ जो बातें हैं वो आगे थोड़ी बढ़ भी सकती है। उसी प्रकार अगर आप पार्टनरशिप के बिजनेस में हैं तो भी वहाँ पर भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। थोड़ा सा खुद पर संयम रखा, क्योंकि ये देखिए ये बात बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि आपकी जो राशि है वो साढ़े साती में चल रही है, तो जैसा आप चाहते हो उस प्रकार से बातें होना थोड़ा सा कम है, क्योंकि साढ़े साती में भाग्य का साथ मिलना थोड़ा कम ही नजर आता है। उसी प्रकार दिनांक 2 तारीख को रवि जो कि आपके सप्तम भाव में है उसके साथ आप ही के राशि में स्थित शनि का प्रतियोग होने जा रहा है। यहाँ पर आपकी सेहत के बारे में ध्यान रखना ज्यादा आवश्यक होगा। यह जो कालावधि है करीबन 1-2 तारीख को तारीख तक इसका जो प्रभाव है वो देखा जाएगा। उसी प्रकार दिनांक 3 तारीख को शुक्र जो कि सिंह राशि में आपके अष्टम भाव में भ्रमण करेगा, उसके साथ आपके चतुर्थ भाव में स्थित हर्षल का नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग होने जा रहा है। अब 3-4 ये जो 2 तारीख है वो आपके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण साबित होंगी। पैसे के कुछ अच्छे लाभ आपको मिल सकते हैं, अनएक्सपेक्टेड लाभ जिसे हम बोलते हैं, जिसके बारे में आपने सोचा नहीं था उस प्रकार के लाभ आपको मिल सकते हैं। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हैं तो इन दो, दो दिनों में भी काफी अच्छे लाभ आपको मिल सकते हैं। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहां पर भी कुछ अच्छी बातें या फिर कुछ अच्छे अनुभव आपको आ सकते हैं।
उसी प्रकार दिनांक चार तारीख को बुध जो कि आपके सप्तम भाव में, उसके साथ आपके चतुर्थ भाव का जो हर्षल है वो केंद्र योग करने जा रहा है। यहाँ पर भी सेहत के बारे में थोड़ा सा ध्यान रखना ज्यादा आवश्यक होगा। सेहत के बारे में कुछ लक्षण आपको दिखाई दे सकते हैं। उसी प्रकार दिनांक छह तारीख को रवि जो कि सप्तम भाव में आपके राशि में है, उसके साथ आप ही के चतुर्थ भाव का जो हर्षल है वो केंद्र योग करने जा रहा है। तो अगर आपकी शादी हुई है तो आपके इन-लॉज उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकते हैं। उसी प्रकार आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर भी बनाव हो सकता है। खुद पर संयम रखना ज्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार दिनांक नौ तारीख को शुक्र जो कि आपके अष्टम भाव में है, उसके साथ आपके द्वितीय भाव का जो नेपच्यून है वो प्रतियोग करने जा रहा है। तो यहाँ पर आप जिनके भी रिलेशनशिप में हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है। जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर के जो महिला कर्मचारी होंगे उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। तो ध्यान रखना बहुत ही ज्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार दिनांक 20 तारीख को बुध जो कि आपके अष्टम भाव में है, उसके साथ आपके चतुर्थ भाव का जो हर्षल है वह केंद्र त्रिकोण योग करने जा रहा है। अब ये कालावधि आपके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी होगा। दिनांक 20 और 21 तारीख को अगर आप जॉबलेस हो तो जॉब के बारे में कुछ अच्छी बातें उभर कर सामने आ सकती है। लक भी इन दिनों में आपके साथ होगा, तो जो भी महत्वपूर्ण काम है वो इन दिनों में आप हाथ में ले सकते हो। उसी प्रकार अगर आप जॉब में हो तो वहां पर के जो लोग होंगे उनसे आपको काफी अच्छी मदद मिल सकती है। उसी प्रकार दिनांक 22 तारीख के आसपास आपके अष्टम भाव का जो मंगल है उसके साथ आपके चतुर्थ भाव का जो हर्षल है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। अब यह योग भी आपके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण साबित होगा। जो मकर राशि के व्यक्ति घर लेने के बारे में सोच रहे हैं उनके लिए कालावधि काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। आपको कुछ अच्छी अपॉर्चुनिटी आ सकती है। कुछ अगर आप घर लेने के लिए, वास्तु लेने के लिए पूरी तरह से तैयार हो तो अच्छा अपॉर्चुनिटी आके वो फाइनलाइज होने के चांसेस भी काफी ज्यादा बनते हैं। आपके जो मित्र परिवार है उनसे भी आपको काफी अच्छी मदद मिल सकती है। उसी प्रकार दिनांक 23 तारीख को शुक्र जो कि कन्या राशि में भ्रमण करेगा आपके भाग्य भाव में, उसके साथ आप ही के राशि का जो शनि है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। और 23 और 24 तारीख ये जो है आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है, शुभ फलदायी होगा। जो भी काम आप हाथ में लोगे, जो व्यक्ति जॉबलेस उनको जॉब मिल सकती है, आपके काम की अच्छी एप्रिसिएशन भी हो सकती है, आपको इंक्रीमेंट मिलना या फिर इजाफा होना, प्रमोशन मिलना, इस तरह की बातें हो सकती है। अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो भी कुछ अच्छी खबर आ सकती है। किसी के रिलेशनशिप में है तो भी बात अच्छी हो सकती है। जो मकर राशि के व्यक्ति विद्यार्थी है उनके लिए भी यह संपूर्ण कालावधि काफी अच्छा होगा। हालांकि शुक्र जैसे ही 12 तारीख के बाद आपके भाग्य भाव में भ्रमण करेगा तो जो विद्यार्थी वर्ग है मकर राशि के, उनके लिए ये संपूर्ण कालावधि है वो काफी अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा।
उसी प्रकार दिनांक 25 तारीख को बुध जो कि आपके अष्टम भाव में सिंह राशि में है, उसके साथ आपके द्वितीय भाव का जो नेपच्यून है वह प्रतियोग करने जा रहा है। वहाँ यहाँ पर दो तीन बातें उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना ज़्यादा आवश्यक होगा। आप जो भी काम करते हो या फिर नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय, वहाँ पर के जो डॉक्यूमेंटेशन की बातें हैं उसके संदर्भ में किसी भी प्रकार के बड़े निर्णय इन दिनों में नहीं लेना, मतलब 25 और 26 तारीख को। तो दोस्तों ये था ग्रह योग और उस, उस उनके मिलने वाले परिणाम। उसी प्रकार इस महीने की जो अमावस्या है वह 8 तारीख को है आपके सप्तम भाव में, और जो पूर्णिमा है वो 22 तारीख को है। तो खास करके अमावस्या आपके सप्तम भाव में हो, हो रही है तो 8 तारीख के आसपास आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। और वैसे भी देखा जाए तो अमावस्या और पूर्णिमा के दिन चंद्रमा और सूर्य का जो आकर्षण होता है पृथ्वी के प्रति वो सबसे ज़्यादा देखा जाता है। इसके वजह से हम ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं और इमोशंस में किए हुए बातें या फिर लिए गए निर्णय सही होने के चांसेस काफ़ी कम बनते हैं। इसलिए इस महीने के 8 और 22 तारीख को किसी भी प्रकार के बड़े निर्णय बिल्कुल भी नहीं करना, कमिटमेंट नहीं करना, प्रॉमिसेस बिल्कुल भी नहीं करना। तो दोस्तों ये था दिन, ये था मकर राशि का अगस्त 2021 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस तरह से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। और अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।